How to fix Windows 11 mouse not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। दोस्तों, अगर आपके माउस काम नहीं कर रहा है तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिए। मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। कई बार दोस्तों क्या होता है, हमारे जो माउस है उसका जो यहाँ पे एरो है वो मूव नहीं करते, उसके पीछे कोई रीज़न है, ठीक है। और मैं आपको कोई सॉल्यूशन भी बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर पे, तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो करें, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके माउस काम नहीं कर रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके जो माउस का यहाँ पर जैक है या फिर आपका जो यूएसबी प्लग है, ठीक है, माउस का जो यूएसबी प्लग है उसको अनप्लग करके प्लग कीजिए और अपने पीसी को रिस्टार्ट कीजिए और फिर चेक करके देखिए। और आपके जो टच पैड यानी कि आपके जो माउस पैड है, अगर वो दोस्तों यहाँ पर आपने नहीं यूज़ किया हुआ है तो आप माउस पैड यूज़ कीजिए। कई बार माउस पैड यूज़ नहीं करने की वजह से सेंसर काम नहीं करते हैं, ठीक है। यहाँ पे माउस पैड यूज़ कीजिए, पीसी को रिस्टार्ट कीजिए और अपना यूएसबी जैक को एक बार अनप्लग करके प्लग कीजिए सबसे पहले। उसके बाद चेक कीजिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्व तो आपके यहाँ पे स्टार्ट बटन पे, ठीक है, क्लिक करके आप अपना डिवाइस मैनेजर को ओपन कर लीजिए। या फिर आप क्या कर सकते हैं, विंडो की जो है आपने कीबोर्ड में क्लिक करके यहाँ पर टाइप कीजिए डिवाइस मैनेजर, ठीक है। सो डिवाइस मैनेजर पे क्लिक करके आप डिवाइस मैनेजर पे जाइए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा कुछ इस तरीके का इंटरफेस। सो यहाँ पर आपको मिलेगा ये वाला ऑप्शन जो कि लिखा हुआ है यहाँ पर mice and other pointing device. तो इसमें आपको सेलेक्ट करके यहाँ पर आपको क्या करना है, ड्राइवर को अपडेट कर देना है, ठीक है, ड्राइवर को अपडेट कर देना है। ड्राइवर अपडेट करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। कई बार दोस्तों ड्राइवर अपडेट नहीं होने की वजह से प्रॉब्लम करते हैं, ठीक है। या फिर आप एक बार ड्राइवर को जो है अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल करके देखिए, आपका काम बन जाएगा। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो आपके सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाके दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा troubleshoot, other troubleshoot and then यहाँ पे आपको माउस ऑप्शन सर्च कर लेना है, ठीक है। सो यहाँ पर हम सर्च करेंगे माउस ऑप्शन, होगा या नहीं होगा।
दोस्तों यहाँ पे माउस का जो ट्रबल शूट ऑप्शन है वो आ, नहीं होगा, ठीक है। सो आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर जाना है ब्लूटूथ एंड डिवाइसेस में, उसके बाद माउस को सेलेक्ट कर लीजिएगा। माउस सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा कुछ इस तरीके का ऑप्शंस, ठीक है। नीचे पे आ जाना है, एडिशनल माउस सेटिंग पर जाना है और यहाँ पे मिलेगा कुछ इस तरीके का ऑप्शंस। अभी क्या करना है, आपको पॉइंटर ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको ये जो ऑप्शन है इन्हेंस पॉइंटर प्रिसिशंस, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको ओके करना है और अप्लाई कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको सेट कर लेना है। इसको करने के बाद दोस्तों आप जो है चेक करके देखिए, पीसी को रिस्टार्ट कीजिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपके डिवाइस मैनेजर को एक बार दोबारा से ओपन कीजिएगा, ठीक है। सो डिवाइस मैनेजर यहाँ पे ओपन कर लीजिए। डिवाइस मैनेजर ओपन करने के बाद आपको यूनिवर्सल सीरियल बस कंट्रोलर का ऑप्शन मिलेगा, तो उसमें क्लिक करके यहाँ पर आपको चेक कर लेना है आपका, ठीक है। एक ऑप्शन जो है मैं आपको शो करके बताऊंगा कौन सा वाला ऑप्शन है। सो ये जो पहला वाला ऑप्शन है, ठीक है। सो यहाँ पर हम आ, क्या करने वाला है, इसको अपडेट करने वाला है। ओके, सो यहाँ पर इसमें आपको राइट क्लिक करके अपडेट कर देना है पहला वाला ऑप्शन को, और सेकंड वाला जो ऑप्शन है उसको भी अपडेट ड्राइवर कर देना है, ठीक है। सो यहाँ पर दोस्तों अपडेट कर सकते हैं, या फिर आप इसको क्या कर सकते हैं, अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका जो प्रॉब्लम है अपडेट करने के बाद भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो आप अनइंस्टॉल डिवाइस करके इसको री इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे री इंस्टॉल करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, अदरवाइज अनइंस्टॉल करके भी छोड़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आप आ, जो है पीसी को रिस्टार्ट कर लीजिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम, क्योंकि दोस्तों ज़्यादातर जो सॉल्यूशन है वो इसमें ही हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सॉल्यूशन करने से दोस्तों आपका ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। अगर दोस्तों सारे सॉल्यूशन करने के बाद भी सॉल्व नहीं हो रहा है प्रॉब्लम, तो आपने जहाँ पर भी अपना माउस का जो जैक है प्लग किया हुआ है उसको चेंज करके देखिए, या फिर न्यू माउस लेके आइए और उसको कनेक्ट कीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.